नमस्कार दोस्तों, एक नया और एक्साइटिंग वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग दो बहुत ही पॉपुलर मिनी जो Water Pump आता है इसके कंपैरिजन करेंगे। तो आप देखिए मेरे पास ये दो Water Pump है, एक ऐसा है व्हाइट कलर का, ये भी व्हाइट कलर का है, मगर दोनों में डिफरेंस ये है कि एक में इनलेट का दिया हुआ है, दूसरे में इनलेट दिया नहीं है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ये जो आपका है ये वाला आउटलेट है, इसमें ये वाला आउटलेट, ये पंप में इनलेट अलग से दिया हुआ है, इस पंप में इनलेट नहीं दिया हुआ है। तो बहुत से लोग जब परचेस करने के टाइम थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है क्योंकि दोनों का प्राइस सेम आता है, तो दोनों में आपका कौन सा बेटर होगा, इनलेट वाला बेटर है कि नॉन इनलेट वाला, और इसमें क्या कोई डिफरेंस होता भी है कि नहीं, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे एंड देखेंगे कि कौन सा बेटर है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आपको ऐसा ही dc pump, बैटरी, इन सब के बारे में अगर ये सब परचेस करना है या फिर इन सब के बारे में डिटेल्स में जाना है तो आप मेरा website myinnovation.in follow कर सकते हो। उस वेबसाइट से आपको ये एकदम optimum price and best quality में मिल जाएगा एंड आपका इंडिया में कहीं पे भी आप रहो, आपके घर पे होम डिलीवरी हो जाएगा ये सब सामान का। तो अगर आप डाई प्रोजेक्ट में इंटरेस्टेड हो तो myinnovation.in आपके लिए एक बेस्ट प्लेटफॉर्म हो सकता है। और सबसे अच्छी बात है कि हम लोग खुद ये, ये हम लोग का खुद का स्टार्टअप है एंड हम लोग खुद इसको ऑपरेट करते हैं। तो myinnovation.in website से आपको जेन्युइन क्वालिटी मिलेगा विथ टेक्निकल हेल्प सब कुछ। तो एक बार जरूर से गूगल में जाके विजिट कीजिए myinnovation.in and check कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, पहले इसका हम लोग डायमेंशन आपको बता देते हैं कितना है। तो दोस्तों देखिए, इधर पे पंप का जो लंबाई है 43.5 mm है। अगर इनलेट को पकड़ लूँ तो ये 53 mm हुआ। एंड पंप का जो डायमीटर है दोस्तों वो है 23 mm का। आउटलेट का जो डाया है 7 mm, इनलेट का डाया 7 पॉइंट थोड़ा सा ज़्यादा है 7.5 mm। ये पंप का भी आउटलेट का डाया देखिए 7.3 mm लगभग सेम है। और इनलेट का जो होल है इसके अंदर वो है आपका 9.2 mm का, ठीक है। बाकी तो और ज़्यादा कोई इसमें नहीं है, बस ये हाइट अगर देख लो आउटलेट का तो भी 7.4 mm होता है। और नीचे एक बेस टाइप का दिया हुआ है, आप किसी जगह पे इसको गम से चिपका सकते हैं, इसके लिए एक फ्लैट बेस इसमें दिया गया है। दोनों में ये वाला बेस है। इसमें दोस्तों वायर जो निकला हुआ है करीब ये आपका हाफ फुट का वायर है एंड प्लस एंड माइनस। इसको ऑपरेट करने के लिए देखिए मैं एक नॉर्मल बैटरी ले रहा हूँ जो अठारह सौ छः सौ पचास नंबर वाला बैटरी आता है, छब्बीस एम एच बी के का बैटरी है, ठीक है। आप चाहे तो 3.7 वोल्ट की आपका मोबाइल का चार्जर वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें, मगर मैक्सिमम आपको 9 वोल्ट तक इस्तेमाल करना पड़ेगा, उससे ज़्यादा आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो अभी देखिए हम लोग क्या करेंगे कि इसको डायरेक्ट पानी में चेक करेंगे। मैं ऐसे इसको पकड़ूंगा प्लस माइनस को एंड देखूंगा कि इसका कैसा रिजल्ट आता है। तो दोस्तों पहले जिस पंप का इनलेट है उसको हम लोग टेस्ट करेंगे। तो देखिए मैंने बैटरी से अभी ऐसे इसको कनेक्ट कर दिया और पंप अभी ऑन है। अगर पावर देखेंगे लंबाई में तो देख सकते हैं दोस्तों कैसा इसका पंप का पावर आ रहा है इधर पे।
अभी दोस्तों इसके जगह पे हम लोग जो वाला का इनलेट नहीं है वो वाला का पावर चेक करेंगे। सेम प्रोसेस है, मैं 3.7 वोल्ट का बैटरी इधर पे भी यूज़ कर रहा हूँ। इसमें बस फ़र्क यही है कि इसमें आपका इनलेट नहीं है। हम लोग थोड़ा क्लोजली इसको फिर से दिखाते हैं एंड मुझे जो लगता है पर्सनली चेक करने पे कि आपका जो इनलेट बिना इनलेट का है उसका पावर ज़्यादा आ रहा है इनलेट से, क्योंकि आप देख सकते हो इसका जो फोर्स है आप लोग देख सकते हो इधर पे। एंड अगर हाइट की बात करेंगे तो कितना हाइट तक पानी उठा रहा है। अगर सेम जगह पे हम लोग ये वाला का इस्तेमाल करते हैं जिसका इनलेट नहीं है उसका देखते हैं फिर से और एक बार। मुझे ये वाला ज़्यादा बेटर लगा क्योंकि देखिए इसमें क्या हो रहा है, पहले तो देखिए इसका देखिए फोर्स बहुत ज़्यादा है, देख के ही समझ सकते हैं, और हाइट में भी बहुत ज़्यादा ऊपर तक आ रहा है। तो दोस्तों एक बात तो समझ आ गया, देखिए इसका इनलेट नहीं है ना, तो इसका ये जो जगह है इसमें ज़्यादा पानी जा सकता है बहुत ईजिली, और इसका इनलेट है इसके कारण से इसमें ना ज़्यादा पानी एक साथ में नहीं जा पा रहा है, नहीं जा पा रहा है इसके कारण से इसका जो फोर्स है एंड टोटल जितना पानी निकल रहा है वो भी थोड़ा कम है, इसमें वो थोड़ा ज़्यादा है। तो अगर देखिए आपका सबमर्सिबल में इस करेंगे जहाँ पे पंप पूरा आप डुबा देंगे अंदर में, तो उसमें आपका विदाउट इनलेट वाला लीजिए सबसे बेस्ट होगा, ठीक है। मुझे जो लगा विदाउट इनलेट वाला लीजिए। और अगर आप ये मिनी पंप को पानी के ऊपर रखना चाहते हो, थोड़ा सा हाइट में ऊपर रखना चाहते हो और इसको सक्शन करना चाहते हो, तो, तो भैया इसके छोड़ के कोई ऑप्शन ही नहीं। अगर आपको पानी के ऊपर रख के काम करना है तो इनलेट अलग से आपको चाहिए ही चाहिए, तो उसमें आपको इनलेट वाला ही जो पंप है वो लेना पड़ेगा। मगर अगर आपका पानी के अंदर का काम है तो पानी के अंदर वाला जो सबमर्सिबल होता है बिना इनलेट वाला वो लीजिए, उससे सबसे बढ़िया आपको परफॉर्मेंस मिल जाएगा। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। होप कि आपको वीडियो पसंद आए। एक लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेस्ट कौन सा है वो तो आप समझ गए हो वीडियो पूरा देख के। एंड अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत जल्द मैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा। Bye bye.